नमस्कार, जम्मू परिवर्तन में आपका स्वागत है। मैं हूं सुशांत मिश्रा। दर्शकों, आज हम बात करेंगे संस्कृत भाषा की। संस्कृत भाषा एक ऐसी भाषा है जिसमें से तमाम सारी भाषाओं का निर्माण हुआ है, लेकिन हम आपको बता दें कि जम्मू में संस्कृत भाषा आज अपने ही अस्तित्व की लड़ाई लड़ रही है। हमारे साथ ये जो पीछे आप देख रहे हैं, ये सभी शोधकर्ता हैं संस्कृत के। जानेंगे इनसे कि क्यों ऐसा हो रहा है, क्यों भेदभाव किया जा रहा है संस्कृत भाषा के साथ। नाम बताइए आपका।
हेलो सर, मेरा सर मेरा नाम Gopal Sharma, research scholar, department of Sanskrit, University of Jammu.
क्या कहना चाहोगे कि आज ये जो संस्कृत है अपने ही अस्तित्व की लड़ाई लड़ रही है, कहीं ना कहीं मजबूर हो गई है?
जी सर। सर, हाल ही में हमने ये 16 जून को रिसेंटली नोटिफिकेशन रिलीज हुआ था, जो 10+2 की हायर सेकेंडरीज अपग्रेड हुई थी। 398 के समथिंग अबाउट ये हायर सेकेंडरीज जो अपग्रेड हुई हैं। बट सर, इसमें आप देखोगे कि कहीं भी संस्कृत सब्जेक्ट को बिल्कुल भी इंट्रोड्यूस किया गया, नज़रअंदाज किया गया, दरकिनार किया गया इस सब्जेक्ट को बिल्कुल। तो हमने कल एक सद्बुद्धि यज्ञ रखा हुआ था गवर्नर साहब के लिए। सर, आ, उन, उन जो सरकारी, जो हमारे कर्मचारी, जो सरकारी बाबू हैं, उन, उनकी सद, उनको थोड़ी बहुत सद्बुद्धि है जो संस्कृत के साथ इतना दुर्व्यवहार किया जा रहा है। जो आप टेन प्लस टू में आप संस्कृत बिल्कुल दरकिनार कर रहे हो, इस्लामिक स्टडीज को आप पूरी की पूरी रेफरेंस दे रहे हो, आप चाइनीज को दे रहे हो, आप अरबी को दे रहे हो, आप पर्शियन को दे रहे हो, आप सभी सब्जेक्ट को इतना प्रेफरेंस दे रहे हो, इतनी तवज्जो दे रहे हो, बट आप धीरे धीरे अपनी संस्कृति को खो रहे हो, अपने कल्चर को खो रहे हो। तो ये कल हमने सद्बुद्धि यज्ञ किया था। ये इसीलिए था कि टेन प्लस टू की जितनी भी आ, जो हायर सेकेंडरीज है, इनमें संस्कृत सब्जेक्ट को इंट्रोड्यूस किया गया है। सर, जो हमारी संस्कृत है, आपको देखेंगे हम ये आचार शिक्षा, ये हमारे एथिक्स हैं या मॉरल वैल्यूज हैं, जो यहाँ या हमारी स्पिरिचुअलिटी, जो आध्यात्मिकता है, इस दृष्टि से तो है ही है, बट वैज्ञानिक तरीके से देखें, ये उन्नीस सौ पचासी या उन्नीस सौ छियासी में नासा ने भी प्रूव किया हुआ, जो ये जो संस्कृत लैंग्वेज है कंप्यूटर के लिए सबसे उपयुक्त भाषा है।
बिल्कुल बिल्कुल। जैसे कि अ, क्या बताना चाहोगे कि ये जो शारदा मठ आता है हमारा, जो जम्मू आता है, शारदा मठ आता है, तमाम सारे जो शोध करता है यहीं से निकले हैं।
जी जी जी।
तो ऐसा कह सकते हैं कि संस्कृत का जो यहीं से शुरुआत हुई है, लेकिन क्यों आज ऐसा बैक बैक फुट पर जाता नजर आ रहा है?
जी सर। हाँ सर, आप संस्कृत की, कश्मीर में संस्कृत की हिस्ट्री देखें, क्षेमेंद्र जी हैं जिनका औचित्य संप्रदाय, हमें और भी काफ़ी सारी कृतियाँ मिलती हैं। कलहन जी राजतरंगिणी मिलती है, आनंदवर्धन जी ध्वन्यालोक मिलती है। इतने सारे संस्कृत के कलहन की राजतरंगिणी आपको बताया, और मतलब कि उनमें हमारे कश्मीर के राजाओं को विस्तृत वर्णन दिया गया और संस्कृत, हमारी संस्कृति, हमारे कल्चर को इतना महत्व दिया गया, इतना प्रावधान दिया गया कि जिससे हमारे भारत का एक अलग ही, हमारे भारत देश की एक अलग छवि बनती है। आपको पहले भी बता चुका हूं मैं, हमारा जो भारत है वो दो ही कारणों से विख्यात है, दो ही कारणों से प्रसिद्ध है, और हर राष्ट्र दो ही कारणों से प्रसिद्ध होता है। एक तो अपनी जो उसकी खुद की संस्कृति होती है, खुद की कल्चर, और जो एक उनकी खुद की भाषा। हम भारत की बात करते हैं तो भारत की विश्व को देन क्या है? सबसे पहली भाषा जो हमारी संस्कृत की भाषा, बोलना भारत ने सिखाया, लिख, लिखना जो लिपि, लिपि हम लिखने के लिए यूज करते हैं वो ब्राह्मी लिपि है, वो भी भारत ने विश्व को दी है। और हमारे जम्मू कश्मीर स्टेट की बात करें तो इसके साथ इतना दुर्व्यवहार लगातार दिन ब दिन बढ़ता जा रहा है। बट हम मैं पहले भी बता चुका हूँ, एथिक्स की दृष्टि से, स्पिरिचुअलिटी की दृष्टि से, मॉरल वैल्यू की दृष्टि से, आचार शिक्षा की दृष्टि से हमारा जो भारत देश है सुसंपन्न है, सुसंबद्ध है, जिसमें हम अपने आचार्य, अपने माता सबको देवता की उपाधि देते हैं, देवता का स्थान देते हैं कि हमारा भारत की अलग पहचान है ये। बट हमारे जो सरकार, हमारी जम्मू कश्मीर की सरकार दिन ब दिन हमें, हमारे साथ, हम गवर्नर साहब से बार बार रिक्वेस्ट कर रहे हैं, कल सतबुद्धि यज्ञ भी किया, बट ये ना हो कि आने वाले दिन में रोड ब्लॉक किया जाए, शोध छात्र, रिसर्च स्कॉलर सभी सभी के सभी रोड पे उतर आए, तो ये आपके लिए ठीक नहीं होगा, हमारे लिए भी ठीक नहीं होगा।
ऐसा नहीं है कि संस्कृत के लिए कुछ ऐसा काम नहीं कर रहे हैं। तकरीबन कुछ राज्य ऐसे भी हैं जो कि संस्कृत के लिए बहुत ही सोच विचार कर रहे हैं और कुछ राज्यों में संस्कृत को इम्प्लीमेंट भी किया गया है, जैसे यूके, उत्तराखंड। क्या कहेंगे आप इसके बारे में?
सर, संस्कृत लैंग्वेज उत्तराखंड और हिमाचल प्रदेश में जैसे सेकंड लैंग्वेज संस्कृत लैंग्वेज को घोषित किया गया है। जो हमारे जम्मू कश्मीर में इसकी ये जब जो हमको हमको कल उस पे उतर, सड़क पे उतरना पड़ा, जैसे बोलते हैं कि गीता में एक श्लोक है, यदा यदा हि धर्मस्य ग्लानिर्भवति भारत अभ्युत्थान अधर्मस्य तदात्मानं सृजाम्यहम्। जैसे संस्कृत का जो उत्थान हो रहा है, संस्कृत का ये पतन कर रहे हैं, इससे <clears throat> संस्कृत लैंग्वेज का पतन हो रहा है। इसके लिए मतलब पतन तो हो रहा है, इसका पतन हो रहा है, इसलिए हम जो जो कल स्कॉलर्स वर्ग था वो सड़कों पे उतरा, क्योंकि धर्म की हानि हो रही है, किस्म से संस्कृत का हानि, ये मतलब संस्कृत को ख़त्म कर रहे हैं। जैसे ही मतलब कि गीता में ये लिखा गया कि जब अधर्म का विनाश होता है या अधर्म का हानि होती है तो भगवान समय मतलब इस धरती पे आके जन्म लेते हैं। जो कल स्कॉलर कल यूनिवर्सिटी गेट पे इकट्ठे हुए थे, वो सारे के सारे किस्म से भगवान कृष्ण का अवतार लेके उस मतलब यूनिवर्स इस, इस प्रोटेस्ट को, संस्कृत को जीवित रखने के लिए एक आगे बढ़ रहे थे।
बिल्कुल, जानना चाहेंगे आपसे कि एक ये जो संस्कृत है, ऋषि मुनियों की कहीं ना कहीं विरासत है, डूबती नजर आ रही है, क्या कहेंगे इसके बारे में? क्योंकि अभी से नहीं, सदियों से संस्कृत का चलता आ रहा है, तमाम सारी भाषाएं संस्कृत से निकली हैं। ऐसा कह सकते हैं कि ऋषि मुनियों की विरासत है, वेद जो भी हैं संस्कृत में लिखे गए हैं, लेकिन सरकार क्यों नहीं इसके लिए कुछ सोच रही?
देखिए, जो भी है संस्कृत का पोस्टें जो निकली हैं, 208 निकली हैं, उसमें हाई सेकेंडरी में इन्होंने हमें इंट्रोड्यूस ही नहीं किया है संस्कृत को। तो जो भी संस्कृत का है वो प्राचीन भाषा है, उसमें हमारे वेद, पुराण, उपनिषद सब लिखे गए हैं। लेकिन अगर जो बच्चे हम पढ़ रहे हैं, अगर वो हमारा पढ़ने का क्या उसका फ़ायदा है अगर ये हमें हमें संस्कृत की पोस्टें ही नहीं देते हैं तो।
बिल्कुल, आपसे जानना चाहेंगे, एक निजी मैगजीन में भी संस्कृत का, जो कि इंटरनेशनल मैगजीन है, संस्कृत का उसमें कहीं ना कहीं बात हुई थी, आपसे जानना चाहेंगे। बिल्कुल, उसमें जो संस्कृत के लिए बात हुई थी, क्या क्या बताना चाहोगे उस मैगजीन के बारे में?
हाँ जी, मैं शोध छात्र जम्मू विश्वविद्यालय संस्कृत विभाग से शंभू राम।
इंटरनेशनल मैगजीन है हालांकि वो।
तो सर, एक फोर्ब्स मैगजीन निकलती है, रिलीज होती है USA, United State of America, तो उसमें ये लिखा गया है कि संस्कृत में जो greatest treasure in the world जो है, लैंग्वेज में सबसे ज़्यादा अक्षय शब्द भंडार है, वह संस्कृत में ही है। इसके अलावा किसी भी अन्यत्र अरबिक, चाइनीज, पर्शियन, मैंड्रिन या कोई भी अन्य भाषा हो, उसमें ये शब्द भंडार जो है ये कहीं मिलता ही नहीं। जैसे एक शब्द है सन, तो सन के लिए इंग्लिश रोमन में तो सिर्फ सन है, एस यू एन सन, पर संस्कृत में इसके लिए भानु, दिवाकर, दिनकर, इत्यादि अनेक असंख्य शब्द आपको मिल ज-, मिल सकते हैं। तो ऐसा है कि अगर हम एस यू एन सन को भूल जाते हैं तो जो प्रकाश दुनिया को, समाज को, इस यूनिवर्स को जो, अ, रोशनी देने वाला, प्रकाशित करने वाला, वो उसको ही हम भूल जाएंगे। तो ऐसे संस्कृत में अगर दिनकर भूल गया तो भानु आ गया, भानु दिनकर है इत्यादि आप स्मरण याद रख सकते हैं। तो इसलिए national, अ, नेशनल ब्रेन रिसर्च सेंटर एक, अ, है इंडिया का, तो उसने भी एक संस्कृत को लिटर्जिकल जो लैंग्वेज है ये संस्कृत है, वो इसको ही प्रमाणित किया है, क्योंकि संस्कृत की स्क्रिप्ट ब्राह्मी तो है, स्क्रिप्ट लिपि वो लिखा जाता है देवनागरी में। तो कहते हैं कि संस्कृत में जब हम संस्कृत के शब्दों का उच्चारण करते हैं, प्रोनाउंसिएशन इनका करते हैं, तो ये हमारा ब्रेन है, ये पूरा टोटली वर्क करता है। तो इसके हाँ, और प्राणायाम एक योग की क्रिया प्राणायाम के द्वारा हम इन, इनको उच्चारण करते हैं और इन शब्दों का अपना उच्चारण स्थान है। जैसे कंठ से अकुह विसर्जनीयानाम कंठा, कंठ से ईचुयशानाम तालु इत्यादि, इसमें ग्रामेटिकली और लिंग्विस्टिक्स, अ, वो भी है। और साइंटिफिक की अगर बात की जाए, ऐसे एक जर्मनी में एक एयरलाइंस का नाम है पुष्प, अ, लुप्त हंसा।
लुप्त हंसा।
तो लुप्त का अर्थ होता है सेक्रेड, जो लुप्त हो गया, हंसा मतलब हंस जो एक एंडेंजर्ड स्पीशीज है, जो लुप्त होने की कगार पे है, वही कंडीशन लुप्त हंसा ऐसी कंडीशन यहाँ हमारी इंडिया में क्यों नहीं है? जर्मनी, स्कॉटलैंड, अ, इत्यादि बाहरी पाश्चात्य, अ, देशों में इस संस्कृति की इंपॉर्टेंस को समझा जा रहा है और पढ़ाया जा रहा है, बट, अ, हमारी इंडिया में और इंडिया में भी, क्योंकि अन्य, अन्य प्रदेशों में हिमाचल हो गया, अ, यूके उत्तराखंड हो गया, राजस्थान हो गया, कर्नाटक, मत्तूर इत्यादि, विदिशा ग्राम है, अ, एमपी में, वहाँ तो टोटली संस्कृत पढ़ाई जा रही है। बट यहाँ हमारे जम्मू कश्मीर के जो प्रशासनिक वर्ग है, शैक्षणिक जो बाबू बैठे हुए हैं, जो, अ, जि-, जिन्होंने जो, ये, जिन्होंने शैक्षिक नीतियाँ बनाई हैं, ये संस्कृत के साथ एक भेदभाव है, डिस्क्रिमिनेशन है। तो अगर ये आने वाले दिनों में गवर्नर साहब से हमारी यही रिक्वेस्ट है, यही प्रार्थना, विनम्र करबद्ध निवेदन है, यही है कि आप हमारी, अ, संस्कृति को बचाइए, क्योंकि संस्कृत रहेगी तो संस्कृति ही रहेगी, है ना?
बिल्कुल, बिल्कुल, बिल्कुल। मैं, अ, इसी, इसी बात पर दोबारा आऊंगा। आपसे जानना चाहेंगे कि भारत तो क्या पूरे, अ, वर्ल्ड ने संस्कृत को सहारा है, संस्कृत ने अपना जो एक लोहा मनवाया है, लेकिन अपने ही जम्मू कश्मीर में जो कि शारदा पीठ इस के अंतर्गत आता है, तमाम सारे स्कॉलर्स यहाँ से निकले हैं, लेकिन क्यों ऐसा भेदभाव हो रहा है? क्योंकि आने वाले समय में जैसे कि 2034 में कंप्यूटर्स जो हैं उनमें लैंग्वेज जो है संस्कृत तो अनिवार्य रहेगी रहेगी, तो, अ, कहीं ना कहीं डिजिटलाइजेशन को भी अगर देखते हुए, अ, तो एक बैकवर्ड में, अ, कहीं ना, अ, क-, कहीं बैकवर्ड में ना आ जाएं, तो आपका क्या संज्ञान रहेगा, क्या कहेंगे इसके बारे में?
मैं सुरेंद्र कुमार, शोध छात्र, जम्मू विश्वविद्यालय। अ, सबसे पहले तो मैं ये बात करना चाहता हूँ कि मैं थोड़ा संस्कृत में बोलना चाहता हूँ कि संस्कृत भाषा विश्व भाषासु प्राचीनतमा नास्ति अत्र कश्चित् विसंवादः। विश्वस्मिन् अस्मिन् विश्वे लब्ध प्रचुर प्रचारा ग्रीक लैटिनाद्यः भाषा संस्कृत भाषापेक्षया पश्चात् उद्भवा।
तो कहने का तात्पर्य यह है कि संस्कृत भाषा सबसे प्राचीन है, लेकिन जो लोग, जो वैज्ञानिक मानते हैं कि ग्रीक जहाँ लैटिन भाषा जो है वो संस्कृत की भाषा, तो जो दार्शनिक पक्ष उसका देखा जाए, जो उसका साहित्यिक पक्ष देखा जाए, तो संस्कृत भाषा ग्रीक, लैटिन भाषा से भी परे है और उनसे भी पहले है। तो जहाँ तक जम्मू कश्मीर की बात है, अगर संपूर्ण देश में संस्कृत का विकास आज थोड़ा बढ़ा है पीछे से, लेकिन आज जो जम्मू कश्मीर में है वो पहले सबसे ज़्यादा विकास जम्मू कश्मीर में था, क्योंकि अगर कल्हण, बिल्हण, शंभू, जोधराज, श्रीधर, अभिनव गुप्त, क्षेमेंद्र जैसे विद्वान जहाँ से संस्कृत के निकल सकते हैं और पूरे देश पर कमांड कर सकते हैं, लेकिन आज ऐसी स्थिति हो गई है, क्योंकि अगर संस्कृत साहित्य को भी देखा जाए तो अगर इन कवियों को, जम्मू कश्मीर के कवियों को अगर संस्कृत साहित्य से बाहर निकाल दिया जाए तो गुण और परिणाम की दृष्टि से बहुत थोड़ा सा साहित्य संस्कृत के पास रह जाएगा। लेकिन जो विद्वानों का इतना बड़ा योगदान, जो जम्मू कश्मीर की धरती विद्वानों की धरती है, जहाँ से ऋषि मुनियों की धरती है, जहाँ से प्राप्त हुआ है, तो लेकिन आज जो है सरकार की कोई ऐसी नीतियां हैं, कुछ ऐसी भ्रष्ट नीतियां हैं जिस, जिसके तहत कि हमें कोई भी संस्कृत का कोई भी उद्धार जो आगे की ओर नहीं दिखाई दे रहा। कल एक जिस तरह से इनिशिएटिव लिया गया था कि एक सद्बुद्धि यज्ञ किया गया था, वो यज्ञ जो था, था जो वो एक कुंडीय यज्ञ था, जिससे इतनी थोड़ी बारिश हुई है। अगर आने वाले दिनों में एकादश कुंडीय यज्ञ या 108 कुंडीय यज्ञ हो जाए तो जाने कितना सैलाब आ जाए। तो ये मैं माननीय गवर्नर साहब जी से निवेदन करूंगा कि वो तुरंत जल्द से जल्द हमसे मिलने की कोशिश करें, क्योंकि हम स्कॉलर हैं, हम घूमेंगे नहीं, आपको हम, हमारे साथ मिलना होगा। मैं इन्हीं इन्हीं शब्दों के साथ अपनी वाणी को विराम देता हूँ।
बिल्कुल, जैसे कि आपसे जानना चाहेंगे, जो कि अगर टेंथ में संस्कृत नहीं है, ट्वेल्थ में नहीं है, नर्सरी में नहीं है, पहली से लेकर के टेंथ तक संस्कृत नहीं है, अगर बच्चों को बेस ही नहीं पता होगा तो आगे चल कर के स्कॉलर्स कैसे आएंगे, आगे चल कर के संस्कृत कैसे बढ़ावा दिया जाएगा, इसके बारे में क्या कहना चाहोगे?
अ, सबसे पहले तो नमस्कार, मैं कोमल परिहार जम्मू विश्वविद्यालय संस्कृत विभाग से हूँ। तो जैसा कि आपने कहा कि अगर स्टार्टिंग में ही नहीं होगी, बेस ही नहीं होगी किसी चीज़ की, तो आप उसको आगे से क्या पढ़ा सकते हो। अ, हर एजुकेशन का एक तरीका होता है। जब हम बच्चे को इंग्लिश सिखाते हैं तो स्टार्टिंग में उसे ए बी सी डी सिखाएंगे, तो फिर जाके हम उसको एप्पल बॉय करके सेंटेंस सिखाएंगे, फिर उसको एक लैंग्वेज के तौर पे सिखाएंगे, उसका इतिहास, उसका सब कुछ सिखाएंगे। बट जब हमारे बच्चों को आज के टाइम में संस्कृत का उन्हें स्टार्टिंग में पता ही नहीं है संस्कृत क्या है, उन्हें पता ही नहीं एक लैंग्वेज है, ठीक है, ये वेदों में पढ़ी जाती है, इससे मंत्र पढ़े जाते हैं, ऐसे शादियां होती हैं, ये होता है, वो होता है, बट ये नहीं पढ़ा, पढ़ाया जाता है कि उसमें हमारे रिलीजन का, हमारे विश्व का सबसे गूढ़ ज्ञान इसमें छुपा हुआ है। हमारे देश के, हमारे समा-, हमारे पूरे विश्व के जितने भी सबसे प्राचीन ग्रंथ हैं, वेद, वेद हो गया, शास्त्र हो गए, उपनिषद हो गए, ब्राह्मण हो गए, आरण्यक हो गए, इतना सारा ज्ञान इन सब चीजों में है कि और कहीं आपको कहीं नहीं मिलेगा। आप बात कर लीजिए पॉलिटिकल की, आप बात कर लीजिए, अ, साइंस की, ठीक है, फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ्स, बायो, हर एक चीज का नॉलेज जो है आपको संस्कृत से निकलेगा।
आज के टाइम में विश्व सब नॉलेज, मतलब उनको समझ में आ गया है कि संस्कृत की क्या वैल्यू है। वो अपने बच्चों को, आपको पता होगा कि कनाडा में फिफ्थ क्लास में इस टाइम गीता लगी हुई है और हमारे बच्चों को हम क्या सिखा रहे हैं? कुछ भी नहीं। हम उनको वेस्टर्नाइजेशन सिखा रहे हैं और क्या सिखा रहे हैं उन्हें? अभी रिसेंटली एक रिसर्च आई थी चाइना से, जिन्होंने हमारे संस्कारों पे रिसर्च की थी, पीएचडी की थी। उन्हें उन्हें हमारा रिलीजन, हमारी संस्कृति सब समझ में आ रही है, इसलिए वो उसको अपना रहे हैं। लेकिन हमारे देश में, हम इवन हमारे देश में बहुत सारी राज्यों में ऐसा सब कुछ हो रहा है, लेकिन हमारी स्टेट में जो है वो कश्मीर बेस्ड पॉलिटिक्स हो रही है, जिसकी वजह से बाकी सब सब्जेक्ट्स को अपनाया जा रहा है, लेकिन हमारी संस्कृति को जो है यहाँ से मिटाने की कोशिश की जा रही है।
बिल्कुल, आखिरी सवाल, कैसे आप अपने विचार रखेंगे श्रीमान गवर्नर महोदय जी के आगे हमारे चैनल के माध्यम से कि संस्कृत को कहीं ना कहीं इम्प्लीमेंट की जाए, जो आपका एक मुख्य उद्देश्य है?
जी, मेरा माननीय गवर्नर महोदय से ये एक विनम्र निवेदन है कि हम लोग हम लोग भी एक, हमारा एक, हम लोग एक पढ़ा लिखा वर्ग है इस समय समाज का। हमें लोगों को हमसे बहुत उम्मीदें हैं कि हम आगे जाके बहुत अच्छे भविष्य कहलाया जाएगा। तो हम भी सड़कों पे नहीं उतरना चाहते। हम बस इतना ही निवेदन करेंगे कि हमारी जो मांगे हैं, ज़रूरी नहीं है कि हमारी जॉब्स ही सिर्फ नहीं, एक लिमिटेड उस तक नहीं है, हमारी संस्कृति बचाने के लिए हम ये सब कर रहे हैं, तो कृपया करके हमारी जो मांगे हैं वो पूरी कीजिए।
शुक्रिया तमाम सारे लोगों से हमारे साथ बात करने के लिए। तो दर्शकों, ये थे संस्कृत के शोधकर्ता, जिन्होंने संस्कृत के जुड़े कुछ पहलुओं से हमारे साथ बात की और कहा कि संस्कृत को कहीं ना कहीं पहली से लेकर के ट्वेल्थ तक इम्प्लीमेंट किया जाना जाना चाहिए, ताकि अगर बेस स्ट्रांग होगा तो आगे चलकर भी स्कॉलर्स आएंगे, आगे चलकर भी संस्कृत का बढ़ावा मिलेगा। मैं सुशांत मिश्रा, बने रहिए मेरे साथ, देखते रहिए जम्मू परिवर्तन न्यूज़। नमस्कार।